यह पाँच चीज़ें जो एक CHS कर सकता है पैसे बचाने के लिए, कॉस्ट कम करने के लिए। नंबर वन, एनर्जी ऑडिट। ये देखना कि कितना एनर्जी कंज्यूम हो रहा है कहाँ से, और उसको एक विजुअली देखना और फिर देखना कि कहाँ कम हो सकता है। दूसरा, वाटर रिजर्व। पानी को स्टोर करना सबसे बड़ा एनर्जी सेविंग मोड है, क्योंकि उस पानी से काफ़ी चीज़ें की जा सकती है। एक टर्बाइन चलाया जा सकता है, एक छोटा सा मोटर चलाया जा सकता है, और ड्राई मंथ्स में पैसे में पैसे नहीं, पानी मिल सकता है। तीसरा, maintenance cost, replacement cost check करना चाहिए। जो हाई वैल्यू आइटम्स है, high value high turn around items है, उनको एएमसी में होना चाहिए। जो low cost, low value quick replacement items है, उसको एट कॉस्ट करना अच्छा रहता है। तीसरी चीज़ आफ्टर कंजर्विंग एनर्जी, तीसरा है एक शटडाउन स्केड्यूल। ये देखना कि कब हमें काफ़ी चीज़ें नहीं चाहिए और उस वक्त उसको बंद करना। And last but not the least, हमने एनर्जी देख लिया, लाइट देख लिया, वाटर देख लिया। अभी ओवरऑल एएमसी ऑडिट होना चाहिए कि कौन से एएमसी हमारे लिए महंगे हैं, कौन से सस्ते हैं। जब हम हाउसिंग सोसाइटी में रहते हैं तो जो लो कॉस्ट आइटम्स है, जिनका लो रिप्लेसमेंट है, वो हम इंडिविजुअल ओनर्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और जो हाई कॉस्ट आइटम्स है, जैसे अगर तुम्हारे यहाँ ऑटोमेटेड डोर लॉक या अलार्म सिस्टम है, तो उसका यूनिट रिप्लेसमेंट मेन कॉस्ट में हो सकता है, क्योंकि उसका ख़राब होने का चांस कम है। जो चीज़ें ख़राब होने का चांस ज़्यादा है और लो कॉस्ट है, उसको हम ओनर्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। Last but not the least, ये सब करके जो एक फंक्शनिंग कॉस्ट है, ऑपरेशन एक्सपेंसेस, इसको टाइम टाइम पे रिव्यू होना चाहिए। मुझे याद है जब आठ लाख का पर मंथ हमारे सोसाइटी का ऑपरेशन कॉस्ट होते थे, अभी वो hardly four and half five lakhs है, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट। हमने क्या किया, एक एक्सपेंसिव सिक्योरिटी गार्ड सिस्टम को निकाल के इकोनॉमिकल वाला डाला है। थोड़ा टाइम लगा उनको ट्रेनिंग करने में, पर काफ़ी कॉस्ट बचा। सो होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। Thank you.